जो विफल हुए हैं उनसे मैं यही कहूँगा कि ज़िंदगी में सफलता विफलता स्वाभाविक है। जो विफलता को एक अवसर मानता है वो सफलता का शिलान्यास भी करता है। जो विफलता से खुद को विफल बना देता है वो कभी जीवन में सफल नहीं होता है। हम विफलता से भी बहुत कुछ सीख सकते हैं। हमारे देश के पूर्व राष्ट्रपति श्रीमान एपीजे अब्दुल कलाम जी की याद आती है। उन्होंने अपनी किताब my journey transforming dreams into action, उसमें अपने जीवन का एक प्रसंग लिखा है। उन्होंने कहा है कि मुझे पायलट बनने की इच्छा थी और बहुत सपना था मैं पायलट बनूं, लेकिन मैं जब पायलट बनने गया तो मैं फेल हो गया, मैं विफल हो गया, नापास हो गया। अब आप देखिए, उनका नापास होना, उनका विफल होना भी कितना बड़ा अवसर बन गया। वो देश के महान वैज्ञानिक बन गए, राष्ट्रपति बने और देश की आणविक शक्ति के लिए उनका बहुत बड़ा योगदान रहा। विफलता के बीच भी आशा का अवसर समाहित होता है। और मेरी खास आग्रहपूर्वक विनती है मेरे इन नौजवान दोस्तों को और खास करके उनके परिवारजनों को कि बेटा अगर विफल हो गया तो माहौल ऐसा मत बनाइए कि वो ज़िंदगी में ही सारी आशाएँ खो दे। कभीकभी संतान की विफलता माँबाप के सपनों के साथ जुड़ जाती है और उसमें संकट पैदा हो जाते हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए। विफलता को पचाने की ताकत भी तो ज़िंदगी जीने की ताकत देती है।